Hello students, today in this video we will learn about Google Classroom Google Classroom में कैसे study करते हैं ये आज हम जानेंगे सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाकर अपने मुबाइल फोन में प्ले स्टोर में जाकर गूगल क्लास्रूम को डाउनलोड करना है ठीक है? डाउनलोड करने के लिए प्ले सिम्पल स्टेप्स है सर्च करेंगे, महाँ पर इंस्टॉल लिख कर आएगा आप गूगल क्लास्रूम को इंस्टॉल करेंगे फोन में और जैसे ही वो इंस्टॉल हो जाएगा नीचे यहाँ पर ओपन लिख कर आएगा तो आप इसे ओपन करेंगे ओपन करने के बाद ही आपके फोन में यह डाउनलोड हो गया अब आपको यहाँ पर लॉग इन करना है इसके लिए mail ID जो आपकी mail ID है उस पर आपको click करना है जैसे कि यहाँ पर मेरी mail ID है नूतन.सिंग वाला तो मैं उसे click करूँगी क्लिक करते ही यह मेरे phone में ऐसा page में दिखाई देगा इसमें side में एक plus button होगा जो कि यहाँ पर दिखनी रहा है इस plus button को जैसे मैं click करूँगी join class और create class का option आएगा तो आप student है तो आप इसे join करेंगे ठीक है आप join पर click करेंगे क्लिक करते ही आप से आपकी class का code पुछा जाएगा जो कि आपकी class teacher या subject teacher आपको provide करेंगे जैसे कि यहाँ पर j67sc2ky evs का class code है तो मैंने इसे type किया आपर जैसे ही मैं इसे यहाँ पर लिखूँगी मैं इस class में join हो जाऊंगी ठीक है और join होते ही आपको अपकी class दिखाई देगी जैसे कि यह click c or d section है और यह evs classroom है तो आप इस class में enter हो गए और आप देखोगे कि यहाँ बढ़ नीचे तीन option दिखाई देगे रहे है stream, classwork and people तो इसी में जाकर आपको पढ़ाई करने आपके classroom option में जाकर आपको आपके assignment, quiz, test, videos आपके chapter से related सभी चीज़े provide की जाएंगी आपके teacher के दारा और यहाँ पर एक option और है people जिसमें आपके teacher और आपके classmates दिखाई देगे ठीक है यह बहुत easy और बहुत ही innovative बहुत अच्छा तरीका है पढ़ाई करने का तो आज ही आप इसे download करिये और अपनी पढ़ाई शुरू करिये Thank you so much I hope you would understand and love to join this class Thank you so much I am Mrs. Utracing from Kinzee विट जाले नमस्वन कोटा Thank you